News18 India.
कल्कि पीठाधीश्वर Acharya Pramod Krishnam जी हमारे साथ मौजूद हैं। आज का दिन बहुत ही बड़ा दिन है।
वाकई बड़ा दिन है, गौरव का दिन है, उत्साह का दिन है, उमंग का दिन है, त्योहार है, पर्व है, पावनता की पराकाष्ठा है। श्री Kalki Dham की आधारशिला माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने कर कमलों द्वारा आज स्थापित की है। जिस श्रद्धा के साथ उन्होंने शिलाओं का पूजन किया, जिस श्रद्धा के साथ उन्होंने वंदना की, जिस श्रद्धा के साथ उन्होंने Kalki Dham की पावन धरा को नमन किया, वाकई वो धन्य है।
बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें प्रधानमंत्री ने कही, उसमें दो और बात ऐसी थी। एक आप, आपकी तारीफ की उन्होंने कि जब मिला तब समझ में आया कि आपका जो संघर्ष है, आपका आध्यात्म है, सनातन के प्रति आपका अध्ययन है, उसकी तारीफ की उन्होंने। और उस साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अब हमें उदाहरण बनना है, दूसरों से सीखना नहीं है, उदाहरण दूसरों के लिए बनना है।
आ, जो शब्द, जो भाव प्रधानमंत्री जी ने मेरे लिए व्यक्त किया है, मैं जीवन की आखिरी सांस तक उनका ऋणी रहूंगा। जहां तक सवाल है श्री Kalki Dham का, आज के शिलान्यास का, आज के दौर का, तो मैं साफ कर देना चाहता हूं कि अगर इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ना होते तो ना अयोध्या का मंदिर बन पाता और ना आज श्री Kalki Dham का शिलान्यास हो पाता।
आचार्य जी, राहुल गांधी न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। प्रियंका गांधी को हालांकि स्वागत करना था लेकिन उन्होंने किया नहीं स्वास्थ्य कारणों से। आप प्रियंका गांधी के बहुत करीबी रह चुके हैं, तो कांग्रेस का उत्तर प्रदेश में क्या भविष्य देखते हैं आप?
देखिए, मैं कल तक कांग्रेस के साथ था, आज मैं देश के साथ हूं। मैं कल तक उनके साथ था, आज मैं मोदी के साथ हूं।
यहाँ से आप बहुत बड़ा संदेश देने की कोशिश कर रहे हैं, क्या मैं सही समझ रही हूँ जो आप कह रहे हैं? क्योंकि ये सवाल उठ रहे हैं sambhal को लेकर।
हम, हमारी भावना है, हमारी प्रार्थना है भगवान से कि जिस तरह आज नरेंद्र मोदी जी के द्वारा श्री Kalki Dham का शिलान्यास हुआ है, उसी तरह पांच वर्ष बाद दो हज़ार उनतीस में श्री Kalki Dham की प्राण प्रतिष्ठा भी प्रधानमंत्री मोदी के हाथों से हो, ऐसी हमारी भावना है।
एक और सवाल, आप वहां मध्य प्रदेश में बहुत ही उलटफेर हो रहा है। कमलनाथ जी का हो रहा है कि वो bjp में आ जाएंगे, महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चौहान वो पहले ही आ चुके हैं, और यहाँ पर भी कई ऐसे नेता देखने को मिले आज के कार्यक्रम में, क्या उन्हें लेकर भी ऐसी कोई अटकलें हैं? क्योंकि कांग्रेस के बड़े-बड़े नेताओं ने जो 2016 में आपके मंच पर थे वो इस बार दिखे नहीं, कुछ गिने चुने ही दिखे।
कौन कहां था, कौन कहां जाएगा, इसके बारे में कोई कुछ नहीं कह सकता है। बस मैं इतना कहना चाहता हूं, जिसे दुर्गति करानी है वो उधर खड़ा रहे, जिसकी सदगति होनी है वो इधर चला है।
बहुत बहुत धन्यवाद news18 से बात करने के लिए। तो सुना आपने Acharya Pramod Krishnam जी को कि किस तरह से उनका कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उनका साथ दिया तो अब वो मोदी जी के साथ हैं। कैमरा पर्सन सोनू मंडल के साथ मैं मेनका चौधरी, news18 UP Uttarakhand के लिए sambhal से।